Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास थर्ड की EVS workbook chapter 10 what is cooking. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने ये चैप्टर what is cooking नहीं पढ़ा है अभी तक तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से निकाल के भी पढ़ सकते हैं। तो बच्चों चलिए हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना वर्कबुक निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए ये चैप्टर मैंने आपको पढ़ा दिया है पहले ही, तो आज हम इसका समरी कर लेते हैं पहले। तो देखिए समरी में क्या है कि different types of utensils are used for cooking purpose. तो देखिए तरह तरह के जो होते हैं यूटेंसिल्स जो कुकिंग पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं, तरह तरह के यूटेंसिल्स यूज़ किए जाते हैं खाना पकाने के लिए। तो जिनमें क्या है, प्रेशर कुकर है, हम लोग जो यूज़ करते हैं खाना पकाने के लिए प्रेशर कुकर, उसके बाद कढ़ाई, पतीला, सॉसपैन, फ्राइंग पैन, तवा, लैडल यानी कि करछुल जिसे कहते हैं, स्ट्रेनर यानी कि छलनी। तो ये सारी चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं खाना पकाने के लिए। अब देखिए utensils used in cooking are made of. अब जो यूटेंसिल्स हम लोग यूज़ करते हैं खाना पकाने के लिए वो किन किन चीज़ों के बने होते हैं। तो देखिए किन के बने होते हैं, आयरन के होते हैं, स्टेनलेस स्टील, एल्यूमिनियम, कॉपर और ब्रास मेटल्स। तो ये सारे चीज़ों के बने होते हैं utensils. Different methods of cooking are, cooking के जो डिफरेंट मेथड होते हैं, जो खाना पकाने की विधि होती है, तो वो क्या-क्या होती है। रोस्टिंग यानी कि भून के बनाते हैं, बॉइलिंग यानी उबाल के, फ्राइंग यानी कि तल के, बेकिंग सेक के, स्टीम स्टीमिंग एक्सेट्रा। तो स्टीमिंग यानी कि भाप पे जो पकाते हैं उसे बोलेंगे। ये सारे मेथड हैं खाना पकाने के। देखिए for cooking food different types of fuel are used. तो कुकिंग फूड जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप के फ्यूल्स का यूज़ होते हैं, यूज़ करते हैं हम लोग कुकिंग फूड के लिए। हम लोग तरह तरह के फ्यूल का यूज़ करते हैं खाना पकाने के लिए जो होता है। तो जिसमें कि हम एग्जाम्पल में ले सकते हैं क्या होगा, वुड। तो खाना पकाने के लिए हम लोग वुड यानी कि लकड़ियों का यूज़ करते हैं, उससे खाना पकाते हैं। उसके बाद है काव डंग केक यानी कि गोबर जो होता है, गाय का जो गोबर होता है उससे हम लोग केक बनाते हैं, उसका यूज़ करते हैं खाना पकाने के लिए। एलपीजी का यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का भी यूज़ करते हैं हम लोग, इंडक्शन जलाते हैं उसका यूज़ करते हैं। और भी तरह तरह के है ऐसे जिसमें हम लोग खाना पकाते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी से ही चलता है। कोल यानी कि कोयला, कोयला का यूज़ करते हैं, गोबर गैस का यूज़ करते हैं। तो ये सारे चीज़ों का हम लोग यूज़ करते हैं फ्यूल का, जिससे हम लोग खाना पकाते हैं। We eat both raw and cooked food. हम लोग दोनों तरह के फूड खाते हैं जो कि कच्चे होते हैं और पक्के होते हैं। कच्चे पक्के दोनों तरह के हम लोग भोजन करते हैं। जैसे salads, chutney, sandwich etcetera are examples of uncooked food. तो जैसे कि सैलेड है, चटनी, सैंडविच, ये सब एग्जाम्पल्स हैं अनकुक्ड फुल फूड के, यानी कि जो कि पकाया नहीं जाता है, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स हैं। अब देखिए क्या है कि make words from the jumbled letters. अब देखिए ये जो वर्ड्स सब हैं, लेटर्स जो हैं वो उल्टा पुल्टा करके दिया गया है, तो उसे आपको सीधा करके ठीक से लिखना है। तो ये देखिए उल्टा करके लिखा गया है, तो ये क्या बनेगा, फ्राइंग पैन। यहाँ पे हम लिखेंगे फ्राइंग पैन। उसके बाद है ओ टी पी, ये क्या बनेगा, पी ओ टी पॉट। उसके बाद है सॉस पैन, ये बनेगा सॉस पैन लिखेंगे। फिर ये वाला जो है कढ़ाई हो जाएगा, और ये वाला ये होगा प्रेशर कुकर, यहाँ पे लिखेंगे प्रेशर कुकर। और उसके बाद ये वाला जो है ये तवा, इसमें लिखेंगे तवा, ये हो जाएगा। और उसके बाद देखिए क्या है कि name the utensils which you use for eating और ड्रिंकिंग। अब देखिए वो यूटेंसिल्स का नाम बताना है जो कि आप यूज़ करते हैं खाने और पीने के लिए। तो क्या हो जाएगा, प्लेट, एक तो एग्जाम्पल में दिया गया है प्लेट। और देखिए क्या होगा, बॉल, स्पून, ग्लास, कप। तो ये सारे चीज़ों का हम लोग खाने और पीने के लिए यूज़ करते हैं। देखिए name any four utensils used in your kitchen made of plastic. अब देखिए आपको उन यूटेंसिल्स का नाम बताना है जो आपके किचन में यूज़ होता है और जो प्लास्टिक के बने हुए होते हैं। तो क्या सब हो जाएगा, जैसे कि बाउल, स्पून, प्लेट, ग्लास। तो ये सारे स्टेनलेस स्टील के भी होते हैं और प्लास्टिक के भी होते हैं। तो यहाँ पे प्लास्टिक का लिखना है तो आप ये सारे नाम दे सकते हैं, लिख सकते हैं आप। अब देखिए मैच द फॉलोइंग, इसे मैच करना है, ए और बी ये दोनों में मैच करना है। तो ये देखिए प्रेशर कुकर है, तो प्रेशर कुकर का क्या हो जाएगा, एल्यूमिनियम, यहाँ पे हम एल्यूमिनियम में कर देंगे इसे मैचिंग। उसके बाद है सॉस पैन, तो सॉस पैन का क्या हो जाएगा, स्टेनलेस स्टील का बना होता है, इसमें स्टेनलेस स्टील लिखेंगे। और देखिए तवा, तवा आयरन हो जाएगा इसमें। उसके बाद है कढ़ाई, कढ़ाई का क्या होगा, आयरन और एल्यूमिनियम, इसमें कर देंगे मैचिंग। उसके बाद है रोलिंग पिन यानी कि बेलन, बेलन क्या होता है, वुड का बना होता है, तो इसमें वुड में कर देंगे मैचिंग। तो ये मैचिंग वाला हो गया है।
अब देखिए क्या कहा जा रहा है, write the method of cooking for these food items. अब देखिए फूड आइटम्स जो कि हम लोग बनाते हैं, कुक करते हैं, उसका मेथड क्या है, उसको बनाने की विधि क्या है, वो लिखना है आपको। तो यहाँ पे देखिए चपाती है, तो चपाती को हम लोग किस मेथड से बनाते हैं, बेकिंग मेथड से। बिस्किट है, बिस्किट को बेकिंग एंड फ्राइंग दोनों मेथड से बनाते हैं। सूप, सूप को क्या करते हैं, बॉइलिंग। और पूरी है, पूरी को फ्राइंग करते हैं, फ्राई करके बनाते हैं। ऑमलेट, तो ऑमलेट को हम लोग क्या करते हैं, तो ऑमलेट को हम लोग फ्राइंग एंड बेकिंग दोनों करते हैं। ठीक है, पहले बेक करते हैं और उसमें पहले हल्का सा ऑमलेट जब बनता है तो उसमें हम लोग ऑयल का भी यूज़ करते हैं और उसके बाद बेक भी करते हैं। तो ये दोनों मेथड हो जाता है इसमें, बेकिंग और फ्राइंग। और तंदूरी रोटी, तंदूरी रोटी कैसे बनता है, ये बेक करके बनाया जाता है, बेकिंग मेथड होगा। केक एंड पेस्ट्रीज, इसे बेकिंग मेथड से बनाएंगे। राइस, तो बॉइलिंग, इसे उबाल के बनाते हैं। और उसके बाद देखिए इडली है, इडली को क्या करते हैं, स्टीमिंग, यानी कि ये भाप पे बनाया जाता है। चिप्स, तो चिप्स को फ्राइंग मेथड से करते हैं, इसे फ्राई किया जाता है। तो ये हो चुका है। और उसके बाद देखिए name four food items which you eat without cooking. अब देखिए फोर फूड आइटम्स का नाम बताना है आपको जो कि आप विदाउट कुकिंग खाते हैं, उसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे खाते हैं, वो ऐसे डायरेक्ट मिल जाता है, बना बनाया हुआ रहता है। तो जैसे कि वेजिटेबल्स, बहुत सारे वेजिटेबल्स हैं जिसे आप ऐसे ही खा सकते हैं विदाउट कुकिंग, सैलेड के रूप में। और देखिए फ्रूट्स है, फ्रूट्स को भी ऐसे ही खाया जाता है। बिस्किट है जो कि बना हुआ रखा रहता है और आप खा सकते हैं, ऐसे कुक करने की ज़रूरत नहीं है। केक, केक को भी खा सकते हैं। तो ये सारा इसी तरह से होगा। और देखिए अब है कि answer the following questions. Who cooks food in your family, आपके फैमिली में खाना कौन पकाता है? तो क्या लिखेंगे आंसर, क्या लिखेंगे कि my mother cooks food in my family, मेरी माँ मेरे फैमिली में खाना पकाती है, ये लिखेंगे। और उसके बाद देखिए सेकंड में क्या है क्वेश्चन कि विच कुकिंग इंस्ट्रूमेंट और stove is used in your kitchen. तो आपके किचन में कौन सा कुकिंग इंस्ट्रूमेंट और स्टोव यूज़ किया जाता है, तो क्या लिखेंगे, स्टोव एंड माइक्रोवेव। तो आपके किचन में जो भी यूज़ होता है आप उसका नाम लिख सकते हैं इसमें। Name the fuel used in cooking instrument और स्टोव इन योर किचन। तो आपके किचन में आपका जो कुकिंग इंस्ट्रूमेंट है या स्टोव है तो उसमें कौन सा फ्यूल का यूज़ होता है? तो क्या लिखेंगे? एलपीजी या आपके किचन में आप जो भी यूज़ करते हैं वुड का यूज़ होता है तो आप वुड लिख सकते हैं। तो ये जो भी इंस्ट्रूमेंट आप यूज़ कर, फ्यूल का यूज़ होता है तो आप वो लिख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद है does this fuel produce smoke, क्या ये जो है फ्यूल जो आप जलाते हैं, जो यूज़ करते हैं, उसमें से स्मोक धुआं निकलता है? तो नो। और अगर निकलता है तो उसमें लिखेंगे यस, क्योंकि अगर आप लकड़ियाँ जलाएंगे तो उससे धुआं निकलता है, तो वो आप लिख सकते हैं यस लिखेंगे। और उसके बाद देखिए name any two electric appliances used for cooking. अब देखिए दो ऐसे इलेक्ट्रिक एप्लियंसेस का यू नाम लिखना है जो कि आप कुकिंग के लिए यूज़ करते हैं। तो क्या हो जाएगा? देखिए माइक्रोवेव हो जाएगा जो कि इलेक्ट्रिक एप्लियंसेस है, और मिक्सर जार हो जाएगा। और आप अगर कुछ दूसरा चीज़ यूज़ करते हैं तो आप उसका नाम लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए do you have a window और चिमनी और exhaust fan in your kitchen. तो देखिए कि आपके किचन में कोई विंडो, चिमनी या एग्जॉस्ट फैन है, तो आप क्या लिखेंगे? Yes there is a window and a exhaust fan. अगर है तो आप लिखेंगे, अगर नहीं है तो नो लिखेंगे। तो इस तरह से लिख देंगे। अब देखिए क्या है, tick the correct answer, correct answer में टिक करना है। तो देखिए क्या है कि in village, in village people use, जो विलेज के जो लोग होते हैं, गांव के लोग, वो क्या यूज़ करते हैं? तो देखिए क्या हो जाएगा, फर्स्ट में है स्टोव, चूल्हा, ओवन और माइक्रोवेव। तो क्या यूज़ करते हैं वो लोग? वो लोग चूल्हा का यूज़ करते हैं जो विलेज के लोग होते हैं। तो यहाँ पे चूल्हा में टिक कर देंगे। और उसके बाद है कि people, people of Punjab like to eat, जो पंजाब के लोग होते हैं वो क्या खाना पसंद करते हैं? तो देखिए तंदूरी रोटी, इडली एंड डोसा, राइस, पोहा। तो ये चार ऑप्शन है। तो क्या हो जाएगा? तंदूरी रोटी, पंजाब के लोग तंदूरी रोटी खाना पसंद करते हैं, इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद है कि cakes and pastries are baked in, जो केक और पेस्ट्रीज होते हैं वो बेक किए जाते हैं, वो किस में बेक किए जाते हैं? तो चार ऑप्शन है तंदूर, ओवन, गैस स्टोव, चूल्हा। तो क्या हो जाएगा? ओवन हो जाएगा, ओवन में इसे बेक किए जाते हैं, तो इसमें टिक लगा देंगे। उसके बाद है कि in town most of the people have, जो टाउन में ज़्यादातर लोगों के पास क्या होता है? तो देखिए तंदूर, ओवन, गैस स्टोव, चूल्हा। तो क्या होता है ज़्यादातर इंसान के पास जो कि शहर में रहते हैं उनके पास गैस स्टोव होता है। तो इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद है an example of liquid fuel is, जो लिक्विड फ्यूल का एग्जाम्पल है तो वो क्या है, जो लिक्विड होता है तो वो क्या हो जाएगा? देखिए कैरोसिन, कोल, काउडंग, केक और इलेक्ट्रिसिटी। तो इसमें लिक्विड जो होता है उसका कौन सा एग्जाम्पल इसमें कौन सा होगा चार में? तो कैरोसिन हो जाएगा। इसमें हम लोग जो है टिक लगाएंगे क्योंकि ये लिक्विड होता है। अब आगे बढ़ें, ये देखिए the best source of environment friendly fuel is, जो एनवायरो एनवायरनमेंट फ्रेंडली फ्यूल का जो यूज़ होता है वो क्या है? तो देखिए इसमें क्या पूछा जा रहा है कि एनवायरनमेंट का जो फ्रेंडली सबसे बेस्ट फ्रेंडली सोर्स हुआ वो क्या है? तो देखिए जो कि एनवायरनमेंट में हम लोग जो मतलब डायरेक्ट यूज़ करते हैं, जो हमारा फ्रेंड हुआ, तो वो क्या हो गया? देखिए रेन भी नहीं है, वाटर नहीं है, सॉइल नहीं है और सन। सन से हम लोग जो है खाना बनाते हैं। सन जो है हम लोग के खाना पकाने के लिए यूज़ होता है। हम लोग सोलर का यूज़ करते हैं, सोलर कुकर का यूज़ करते हैं जिसमें हम लोग खाना पकाते हैं। बहुत सारे सोर्स हैं ऐसे जो कि हम लोग इन्वायरमेंट फ्रेंड इसलिए कहा जाता है। ये फ्यूल हुआ, इन्वायरमेंट फ्रेंडली फ्यूल इसे कहेंगे। तो ये वाला हो जाएगा सन, तो इसमें हमें टिक लगाना है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, name the ingredients used for preparing this food items. तो देखिए अब आपको क्या करना है, ये जो फूड आइटम्स हैं उनके इंग्रेडिएंट लिखना है, यानी कि ये जो फूड आइटम्स हैं इसे बनाने में क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो जैसे कि आप अगर सैंडविच बना रहे हैं तो सैंडविच बनाने के लिए किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी आपको? तो देखिए bread, potatoes, onion, salt, green chillies, chaat masala, coriander leaves, तो ये सारे चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद आपका सैंडविच बन जाएगा। और उसके बाद देखिए लेमन जूस बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो हमें लेमन चाहिए, वाटर और शुगर, बस इतने से चीज़ों से आपका लेमन जूस बन जाएगा। उसके बाद है सैलेड। सैलेड बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो देखिए अनियन, टोमेटोज़, कैरेट और उसके बाद है radish, cucumber, lemon, salt, beetroot, तो इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद है धनिया चटनी। जो धनिया की जो चटनी बनाते हैं उसे बनाने के लिए कोरिएंडर लीव्स की ज़रूरत पड़ेगी, garlic, green chilli, lemon, salt, इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो फिर आपका धनिया का चटनी बन जाएगा। तो इस तरह से बना लेंगे। और उसके बाद देखिए क्या है, do these food items need cooking.
तो देखिए इसमें पूछा जा रहा है क्या इसमें जो है कुकिंग का ज़रूरत पड़ता है। तो देखिए इसमें जो है कुकिंग का ज़रूरत पड़ता है। जो ऊपर में दिया गया है यहाँ पे जो हमने बनाया है सैंडविच, लेमन जूस, सैलेड, धनिया चटनी, तो ये सारे जो फूड आइटम्स हैं इनमें पूछा जा रहा है क्या इसमें कुकिंग का ज़रूरत पड़ता है। तो इनमें जो है सैंडविच को कुक करने का ज़रूरत पड़ता है, तो सैंडविच नीड्स कुकिंग, तो ये लिख देंगे। और उसके बाद देखिए फिल इन द ब्लैंक्स है, तो cooking makes the food soft, tasty and easy to digest. तो कुकिंग जो है वो क्या करता है, वो खाना को जो फूड होता है उसे सॉफ्ट, टेस्टी और डाइजेस्ट, जो खाने में खाना पचने में आसान बना देता है। तो ये होगा। उसके बाद है कि we boil water to kill germs. हम लोग पानी को बॉयल करते हैं ताकि हम जर्म्स को मार सके। जर्म्स को मारने के लिए हम पानी को बॉयल करके पीते हैं। The material that is burn to produce heat is known as fuel. तो हम लोग जो मटेरियल जो यूज़ करते हैं जलाने के लिए, जो कि जिससे कि आग निकलता है, गर्मी देता है, तो उस वो क्या कहलाता है, फ्यूल कहलाता है वो। A pressure cooker reduce the time of cooking. तो जो प्रेशर कुकर होता है वो टाइम को क्या करता है, रिड्यूस करता है, यानी कि बचाता है। कुकिंग का जो समय होता है, टाइम, उसको बचाता है, जल्दी खाना पक जाता है उसमें। इसके बाद है frying involves dipping the food completely in the hot oil. जो फ्राइंग करते हैं हम लोग, जो किसी भी चीज़ को फ्राई करते हैं तो उसमें क्या होता है, जो ऑयल लेते हैं, ऑयल में उसे जो डिप करते हैं, कोई भी चीज़ जिसे हम फ्राई कर रहे हैं उसे पूरा डुबो देते हैं उसके अंदर, उसके बाद वो फ्राई होता है। तो ये हो चुका है। और उसके बाद देखिए क्या है, activity time. Draw any two utensils with wooden handles. अब देखिए आपको दो यूटेंसिल्स का जो है ड्रॉ करना है जो कि वुडन हैंडल्स के बने होते हैं। तो ये देखिए ये दो है, एक तो यहाँ पे तवा बना हुआ है, ये तवा बना हुआ है, और ये दूसरा जो है ये क्या है, ये करछुल, ये स्पैक्टुला है जिसे हम लोग कुछ फ्राई करते हैं। तो ये इसका जो है ना हैंडल, ये वुडन हैंडल है, लकड़ी के जो हैंडल होते हैं, तो ये बना हुआ है। और उसके बाद देखिए यहाँ क्या बोला जा रहा है कि why wooden handles are used in cooking utensils. तो कुकिंग यूटेंसिल्स में हम लोग क्यों वुडन हैंडल्स का यूज़ करते हैं, तो क्यों करते हैं, तो देखिए थिंक एंड राइट, सोचो और लिखो। तो because cooking utensils became hot while cooking.
तो कुकिंग यूटेंसिल्स जो है वो क्या होता है, गर्म होता है। कुकिंग के दौरान जब कुक करते हैं, खाना पकाते हैं, तो उस समय जो है यूटेंसिल्स गर्म हो जाता है। Wooden handles remain cold while cooking. और जो होता है वुडन हैंडल्स के जो यूटेंसिल्स होते हैं वो जो है खाना पकाने के दौरान भी वो उसका जो हैंडल है वो ठंडा रहता है, गर्म नहीं होता है। So wooden handles are used in cooking utensils. तो इसलिए वुडन हैंडल्स का यूज़ करते हैं हम लोग कुकिंग यूटेंसिल्स के रूप में। हम लोग खाना जब पकाते हैं तो वुडन हैंडल्स वाला यूटेंसिल हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है what is cooking. तो अब आप बताइए आपको कैसा लगा पढ़ के, अच्छा लगा तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। और एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ, अगर आपने ये चैप्टर what is cooking नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से निकाल के भी उसे पढ़ सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है, समझ में नहीं आता है, तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.